Hello friends, welcome to Exam Success, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी फ्री, बिल्कुल फ्री में कर सकते हो। दोस्तों, आप जो भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम देते हो उसमें भारत से संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, क्योंकि भारत हमारी कंट्री है, हमारा देश है, तो उससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। तो हम आज यहाँ कुछ ऐसे क्वेश्चंस लेके आए हैं जो ना जाने हमारे टीचर्स ने कितनी बार बच्चों को पढ़ाया है और हर एक बार ये क्वेश्चंस आते हैं, आते ही रहते हैं, आते ही रहते हैं, और हमारे लड़कों ने इन क्वेश्चंस का अच्छा जवाब देके, सही जवाब देके अच्छी अच्छी नौकरियां ली हैं। तो आप लोग भी इन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से पूरा देखना, बिना मिस किए अच्छे से याद कर लेना और याद करने के बाद इसे एग्जाम में अप्लाई करके अच्छा अंक प्राप्त करना। तो चलो हम स्टार्ट करते हैं आज के लिए। आज का सबसे पहला सवाल है भारत से संबंधित। भारत की आकृति क्या है? भारत की आकृति क्या है? भारत की आकृति चतुष्कोणीय है, क्वाड एंगुलर, क्वाड एंगुलर है या चतुष्कोणीय है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, भारत में सबसे पहले सूर्य उदय होता है। सबसे पहले कहाँ सूर्य उदय होता है? अरुणाचल प्रदेश में, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत के पूर्वी घाटों को क्या कहा जाता है? कोरोमंडल घाट या कोरोमंडल तट कहा जाता है। ओके, नेक्स्ट है, भारत के पश्चिमी घाटों को क्या कहा जाता है? मालाबार तट कहा जाता है। नेक्स्ट, भारत में कुल नगरों की संख्या कितनी है? 516 है, याद रखिएगा। नेक्स्ट, भारत में सड़क मार्ग की कुल लंबाई है, कितनी लंबाई है? तो ये है लंबाई 18,43,420 किलोमीटर, 18,43,420 किलोमीटर्स। 420 से कुछ गलत मत समझ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे ऊंची चोटी, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? K2 या गॉडविन अस्टिन, ये है सबसे ऊंची चोटी, याद रखिएगा। भारत का सबसे प्राचीन पर्वत कौन है? अरावली पर्वत। अरावली पर्वत जो है ये किस प्रकार का पर्वत है आपको मालूम है? कमेंट बॉक्स में लिखो, मुझे बताओ कौन लिखो, मैं देखना चाहता हूँ कौन कौन लिखना चाहते हैं। और नवीन पर्वत कौन है? ये अगर अरावली प्राचीन पर्वत है तो नवीन पर्वत कौन सा है? शायद आपने लिख दिया होगा अभी तक। मैं आपको बता दूं, अरावली जो है वो बलय पर्वत है, फोल्ड माउंटेन है, सबसे प्राचीन। और नवीन में फोल्ड माउंटेन में हिमालय आता है। तो याद रखिएगा, बहुत ज़रूरी है ये। कितनी बार ये सारा क्वेश्चन रिपीट हुआ है, इतनी बार रिपीट हुआ है आप सोच भी नहीं सकते हैं। और हमारे स्टूडेंट्स इसको बार बार लिख के बार बार कई सारे एग्जाम पास करते हैं। तो आप भी इन क्वेश्चंस को रट लेना, एनी how कैसे भी रट लेना, 10 बार रिवाइज करके, 20 बार रिवाइज करके, दोस्तों में डिस्कस करके, नोट्स बना के, या हमारे वीडियो को ही बार बार देख के जब तक याद ना हो एकदम दिमाग में बिठा के रख लो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट को नेपाल में क्या कहा जाता है? तो इसे नेपाल में सागर मथा कहा जाता है। नेक्स्ट, माउंट एवरेस्ट को अब चीन में क्या कहा जाता है? नेपाल में तो सागर मथा कहते हैं, चीन में इसे कहा जाता है कोयोमोलांग। उच्चारण हो सकता है कुछ आगे पीछे हो, बट आप ये याद रखना, कोयोमोलांग। नेक्स्ट, मुंबई से नासिक को जोड़ने वाला दर्रा क्या है? दर्रा क्या है जरा कमेंट बॉक्स में लिख के मुझे बताओ तो। दर्रा, what is दर्रा? पास इंग्लिश में बोलते हैं पासेस, पास क्या है? तो मुंबई को नासिक से जोड़ने वाला जो दर्रा है उसे थाल घाट कहते हैं। तो मैं आपको बता देता हूँ, आपने कमेंट बॉक्स में लिखा हो या ना लिखा हो, दर्रा जो है दो पहाड़ों के बीच में जो रास्ता होता है, पास होता है, पैसेज आने जाने का, उसे हम ज्योग्राफी में दर्रा कहते हैं। मालूम ही होगा आप लोगों को। नेक्स्ट, भारत का एकमात्र सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? और वो है बैरन अंडमान में, याद रखिएगा। कोई भी डाउट कंफ्यूजन हो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। नेक्स्ट, भारत की जलवायु कैसी है? उष्णकटिबंधीय है, ट्रॉपिकल क्लाइमेट है इंडिया का, याद रखिएगा। न्यू जलोढ़ मट्टी मतलब नया नया, न्यू कुछ मिसप्रिंट हो गया, को क्या कहा जाता है? नए जलोढ़ मट्टी को खादर कहा जाता है। नेक्स्ट, पुरानी जलोढ़ मिट्टी को क्या कहा जाता है? इसे बांगर कहा जाता है। जलोढ़ मट्टी क्या होता है? मेरे ख्याल से आप लोगों ने ज्योग्राफी के लेसन में जरूर पढ़ा होगा अपने इंस्टीट्यूट में, कोचिंग में। मुझे लिख के बताओ कमेंट बॉक्स में जलोढ़ मट्टी क्या होता है, मैं देखना चाहता हूँ किनको किनको मालूम है। नहीं मालूम है तो भी लिख दो, हम आपको बताएंगे, एक्सप्लेन करेंगे। नेक्स्ट, कपास की खेती के लिए सर्वाधिक उपयुक्त मिट्टी कौन सी है? काली मिट्टी या कालू, यहाँ कुछ मिसप्रिंट है, काली मिट्टी, ब्लैक सॉइल सबसे ज़्यादा उपयुक्त मिट्टी है। और जलोढ़ मट्टी किसे कहते हैं मालूम है? जलोढ़ मट्टी जो नदी में जल के साथ जो मिट्टी आती है ना, जब बाढ़ आता है तो नदी अपने साथ बहुत सारा अवसाद लेके आती है, तो उसे वो जो ज़मीन पर रह जाता है उसे जलोढ़ मिट्टी कहते हैं। ओके, चलो नेक्स्ट पे चलते हैं। भारत का राष्ट्रीय गान क्या है? जनगण मन। भारत का राष्ट्रीय गीत क्या है? वंदे मातरम। दोस्तों ये कहने को ये दोनों जो है बहुत ही सिंपल और बहुत ही आसान है, बट हमेशा लड़के गलती करके आते हैं। राष्ट्रीय गान में वंदे मातरम लिख देते हैं और राष्ट्रीय गीत में जनगण मन लिख देते हैं। तो आप, मुझे नहीं मालूम आप कैसे याद करोगे, आप क्या करोगे, बट राष्ट्रीय गान जनगण मन, राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम।
याद रखिएगा, भूलिएगा मत। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? अशोक स्तंभ है। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय पंचांग क्या है? शक संवत। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय वाक्य क्या है? सत्यमेव जयते। सत्यमेव जयते का अर्थ क्या होता है? कमेंट बॉक्स में मुझे लिख के दिखाओ, मैं देखना चाहता हूँ किनको किनको मालूम है। नेक्स्ट, भारत की राष्ट्रीय लिपि क्या है? देवनागरी लिपि, जो हम लिखते हैं ना हिंदी, देवनागरी लिखी हिंदी या संस्कृत। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय ध्वज गीत क्या है? राष्ट्रीय गीत नहीं, राष्ट्रीय ध्वज, झंडे का गीत क्या है? Flag song, and that is Hind देश का प्यारा झंडा, याद रखना। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय नारा क्या है? समेव जयते। ओके। नेक्स्ट, भारत की राष्ट्रीय विदेश नीति क्या है? गुट निरपेक्ष, याद रखिएगा। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय पुरस्कार क्या है? भारत रत्न। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय सूचना पत्र क्या है? श्वेत पत्र। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष क्या है? बरगद। नेक्स्ट, भारत की राष्ट्रीय नदी कौन सी है? गंगा। बहुत ही सिंपल है, बट कंफ्यूज मत होइएगा, रिवाइज करते रहिएगा। भारत का राष्ट्रीय पक्षी, राष्ट्रीय पक्षी कौन है? मोर। डाउट कंफ्यूजन कुछ भी हो कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बाघ। ये सब क्वेश्चन बहुत ही आसान है, लेकिन कई बार लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, ट्रिकी होते हैं, इसलिए मैं रिवाइज करवा रहा हूँ और आप भी रिवाइज करते रहना ताकि एग्जाम में बिल्कुल गलती ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय फूल, फूल जो है वो कमल का फूल है। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय फल आम, आमों का, फलों का राजा आम। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय योजना, राष्ट्रीय योजना क्या है? पंचवर्षीय योजना, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? 5 year plan. Okay. Bharat का राष्ट्रीय खेल क्या है? हॉकी। बहुत सारे स्टूडेंट गड़बड़ करके आते हैं, कबड्डी लिख के आ जाते हैं, बट कबड्डी नहीं, हॉकी है। और हॉकी के जादूगर किनको कहा जाता है? कमेंट बॉक्स में लिख के बताओ जल्दी जल्दी जल्दी, कौन लिखता है मैं देखता हूँ। हॉकी के जादूगर है major Dhyanchand. Okay. Next, Bharat की राष्ट्रीय मिठाई क्या है? राष्ट्रीय मिठाई, मुंह में पानी आ रहा है, जलेबी। नेक्स्ट, भारत का राष्ट्रीय पर्व क्या है? भारत का राष्ट्रीय पर्व दो पर्व हैं, 26 जनवरी गणतंत्र दिवस और 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस, याद रखिएगा। तो दोस्तों ये इंडिया के कुछ फैक्ट्स थे, बहुत ही कॉमन क्वेश्चन जो बार बार हमेशा आते हैं और लोग कंफ्यूज होकर गलती करते हैं। तो आप इसको अच्छे से याद रखना, लाइक करो, सब्सक्राइब करो और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर करो, व्हाट्सएप, फेसबुक या जो भी सोशल मीडिया आप यूज़ करते हो उसके माध्यम से। धन्यवाद।